Namaskar dosto, मेरा नाम है Mohit sharma और स्वागत है आपका अपने ही channel Barbarik coaching में। आज की हमारी डेट है 27 may, तो video रहने वाली H B triple S B, H P P S C, H S L I police और हिमाचल प्रदेश की वेरियस एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो इस समय हिमाचल प्रदेश में कोरोना ने अपना कहर काफ़ी ज़्यादा मचाया हुआ है। तो इस समय हिमाचल प्रदेश में जो कोरोना केसेस के टोटल केस हैं वो दिन प्रतिदिन बढ़ते ही जा रहे हैं और बढ़कर हो गए हैं 251, जिसमें डेथ आपकी 6 व्यक्तियों की हुई है, रिकवर आपके 65 हो चुके हैं और एक्टिव केस आपके इस समय 177 है। ये आपकी लेटेस्ट अपडेट है जो आप चेक कर सकते हैं 27 may की। तो बात करते हैं आज के सवाल की। तो आज का हमारा सवाल है, हमीरपुर जिले का क्षेत्रफल कितना है। देखिए, सबसे पहले आप मैप में हमीरपुर जिले को निहार सकते हैं। ये आपकी हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट है और हमीरपुर जिले के साथ आपके कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं अपनी सीमा स्पर्श करते हैं। जैसे चार आपके करते हैं, ऊना, कांगड़ा, मंडी और बिलासपुर। अगर आपने हिमाचल प्रदेश का मैप बनाना सीखना है तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप 20 सेकंड के अंदर अंदर हिमाचल प्रदेश का मैप अच्छे से बनाना सीख सकते हैं। तो इसका जो आपका सही उत्तर है वो option number two, triple one eight kilometre square, एक हज़ार एक सौ अठारह वर्ग किलोमीटर जो है हमीरपुर जिले का क्षेत्रफल है। इसी के साथ साथ ये हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा जिला भी बनता है। तो बात करते हैं एक बहुत ही धांसू Trick आपको आज देने वाला हूं, जिससे आप हिमाचल प्रदेश के क्रमबद्ध तरीके से क्षेत्रफल को याद रख सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले Trick को याद करते हैं। लक ने एसएमएस किया शुभ को, यानी कि लक से आप एक व्यक्ति का याद नाम रख लीजिएगा लक्की, एल के के वाई, अपनी याद के लिए लकी बना लीजिएगा, बट लक ही रखिए। लक ने एसएमएस किया शुभ को। अब देखिए, ये जो लक है ये पूरे के पूरे आपके 5 जिले हैं, 5 प्लस एसएमएस ये आपके हो गए 8, और 8 प्लस 4 जो शुभ आया ये हो गए आपके 12। जितने भी इंग्लिश में वर्ड लिखे हैं ये सारे के सारे जिले ही हैं, और ये सारे के सारे जिले जो लिखे गए हैं ये एरिया वाइज लिखे गए हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल देखिए, सबसे पहला जो एल लिखा है ये है लाहौल स्पीति, तो लाहौल स्पीति का जो एरिया है वो है 13,835 वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट है आपका चंबा, तो चंबा का जो आपका एरिया है वो है 6,529 वर्ग किलोमीटर। यहाँ पे किलोमीटर स्क्वायर हर एक में लगाना। बात करते हैं किन्नौर की, तो किन्नौर का है आपका 6,401 वर्ग किलोमीटर। बात करते हैं कांगड़ा की, तो कांगड़ा का है आपका 5,739। इसी तरह से देखिए कुल्लू का है ये, ये आपका शिमला का है, ये आपका मंडी का है, ये आपका सिरमौर का है, ये सोलन का है, ये ऊना का है, बिलासपुर का है और ये हमीरपुर का है। तो इनको आप चेक कर सकते हैं और इन्हें याद कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि यहाँ से सवाल पक्का ही बनता है। बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट हेल्पलाइन नंबर के बारे में। सैनिटाइजर के छिड़काव के लिए, घरों से कूड़ा ना उठने पर, बिजली संबंधी शिकायतों के लिए, संक्रमित होने पर, राशन और गैस के लिए आप इन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। अगर ये video आपको अच्छी लगे और इंटरेस्टिंग लगे तो video को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और अपने उस दोस्त को टैग कीजिए जो इस समय लॉकडाउन के दौरान बहुत अच्छे से हिमाचल प्रदेश की तैयारी कर रहा है। अगर ये आपको channel अच्छा लगता है तो channel को subscribe ज़रूर कीजिएगा। That's enough for today. Thank you.